Tata Motors का बड़ा ऐलान, DVR शेयरों को साधारण शेयर में बदलेगी कंपनी, जाने आपको क्या होगा फायदा। Tata Motors tata Motors ने अपने DVR शेयरों को ऑर्डिनरी साधारण शेयरों में बदलने का फैसला किया है। कंपनी ने मंगलवार 25 जुलाई को जून तिमाही के नतीजों के साथ इसका ऐलान किया। बता दें कि DVR शेयरों को ए ऑर्डिनरी शेयर भी कहते हैं। Tata Motors Tata Motors ने अपने DVR शेयरों को ऑर्डिनरी साधारण शेयरों में बदलने का फैसला किया है। कंपनी ने मंगलवार 25 जुलाई को जून तिमाही के नतीजों के साथ इसका ऐलान किया। बता दें कि DVR शेयरों को ए ऑर्डिनरी शेयर भी कहते हैं। कंपनी ने बताया कि उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ए ऑर्डिनरी शेयरों को रद्द करने और शेयरधारकों को प्रत्येक 10 ए साधारण शेयरों के बदले में 7 ऑर्डिनरी शेयर जारी करने की योजना को मंजूरी दे दी है। ए ऑर्डिनरी शेयरों में वोटिंग राइट्स सामान्य शेयरों का सिर्फ एक बटा दस हिस्सा होता है। हालांकि डिविडेंड में वे करीब पाँच परसेंट अधिक राशि के हकदार होते हैं। ये शेयर बीएसई और एनएसई पर Tata Motors DVR के रूप में सूचीबद्ध हैं। हालांकि इस योजना के बाद इन शेयरों को एक्सचेंजों से हटा दिया जाएगा। टाटा मोटर्स ने ए ऑर्डिनरी शेयरों यानी DVR शेयरों को पहली बार 2008 में जारी किया था। इसके बाद 2010 में एक क्यूआईपी और 2015 में राइट्स इश्यू के जरिए इन शेयरों को फिर जारी किया गया था। नियमों में बदलाव के चलते तब से अलग-अलग वोटिंग अधिकारों चलते ऐसे शेयरों को जारी करने बैन कर दिया है और टाटा मोटर्स इस तरह के शेयरों को जारी करने वाली इकलौती सूचीबद्ध कंपनी बनी हुई है। फिलहाल Tata Motors DVR के शेयर टाटा मोटर्स के शेयरों की तुलना में करीब तैंतालीस प्रतिशत कम भाव पर कारोबार कर रहे हैं। Tata Motors का DVR मंगलवार को चार दशमलव दो नौ फीसदी बढ़कर तीन सौ तिहत्तर रुपये के भाव पर बंद हुआ। वहीं टाटा मोटर्स के शेयर करीब दो फीसदी की तेजी के साथ छह सौ इकतालीस दशमलव आठ शून्य रुपये के भाव पर बंद हुए। टाटा मोटर्स ने कहा कि इस योजना से उसके कुल इक्विटी शेयरों में चार दशमलव दो प्रतिशत की कमी आएगी, जिससे यह सभी शेयरधारकों के लिए अधिक वैल्यू बनाने वाला विकल्प हो जाएगा। क्या होते हैं DVR? DVR का मतलब होता है डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स। यह भी एक आम शेयर की तरह ही होता है, लेकिन शेयरधारक को इसमें वोटिंग का अधिकार कम होता है। वोटिंग राइट्स कम होने के चलते कंपनी बिना वोटिंग राइट्स खोए इन शेयरों को जारी कर रकम जुटा सकती है। इससे कंपनी को फंडिंग मिलने में आसानी होती है, साथ ही उसे ओपन ऑफर खरीद का डर नहीं होता है। हालांकि वोटिंग राइट्स खोने के बदले में इन शेयरधारकों को आम शेयरों से पाँच परसेंट अधिक डिविडेंड मिलता है।